Hey guys, welcome back to the video. इस वीडियो के अंदर आपको थोड़ी सी टेक्निक बताऊंगा जो कि आपको पता है ऑलरेडी, बस यूज़ नहीं करते हो, जिससे आप अपना जो एसआईपी पे आपको जो रिटर्न मिलता है उस रिटर्न को आप बढ़ा पाओगे। एंड दूसरा, जो ख़राब रिटर्न मिलता है उसको उससे आप बच पाओगे। ऐसा देखा गया है। आप छोड़ो मेरी बातें छोड़ो, गूगल पे आप सर्च करना difference in mutual fund return versus investor return. आपको खुद जितने सारे आर्टिकल आएंगे उसमें यही बातें आपको लिखी हुई मिलेंगी कि मेजॉरिटी में यही होता है कि म्यूचुअल फंड जो रिटर्न दे पाती है, मतलब जो स्कीम रिटर्न दे रही है, ज़्यादातर इन्वेस्टर, हंड्रेड परसेंट नहीं लेकिन ज़्यादातर इन्वेस्टर को उतना रिटर्न नहीं मिल पाता है। पाँच पाँच परसेंट तक का गैप म्यूचुअल फंड के रिटर्न में और इन्वेस्टर के रिटर्न में देखने को मिलता है। क्यों होता है? जो भी नए इन्वेस्टर हो समझो इस बात को। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एक ह्यूमन बिहेवियर होती है कि वो थोड़ा सा अपने आप को सुप्रीम, मतलब समझता है कि मैं सुप्रीम हूँ, और क्या करता है वो मार्केट को टाइम करने की कोशिश करता है, और मार्केट को टाइम करने की कोशिश में वो बार-बार म्यूचुअल फंड्स को बाई सेल बाई सेल करता है, जिस कारण से जो ये डिफरेंस है वो क्रिएट होता है। वो ये मतलब बाई सेल वो इसलिए करता है ताकि मार्केट से ज़्यादा रिटर्न ले पाए। मतलब म्यूचुअल फंड ने अगर पंद्रह परसेंट रिटर्न दिया है तो वो बीस परसेंट रिटर्न उसी म्यूचुअल फंड से बना पाए, इस कारण वो बाई सेल करता है। लेकिन मेजॉरिटी ऑफ इन्वेस्टर पंद्रह परसेंट भी रिटर्न नहीं बना पाते। अगर वो पंद्रह परसेंट फंड रिटर्न दे रहा है तो वो दस परसेंट ही रिटर्न बना पाते हैं। ये बिहेवियर होता है इन्वेस्टर का, ज़्यादातर इन्वेस्टर का यही बिहेवियर होता है, जिस कारण से उनको इतने ख़राब रिटर्न बनते हैं एंड then वो मार्केट को ब्लेम करते हैं कि ख़राब रिटर्न बना है। और ये प्रैक्टिकल चीज़ है, प्रूव्ड चीज़ है, ऐसा चीज़ होती रहती है। और एक दो दस लोगों की बात हो तो ठीक है, हो गया, लेकिन मेजॉरिटी में ज़्यादातर लोग जब ऐसा कर रहे हैं तो मतलब ये चीज़ मार्केट के अंदर में हो रही है, इस पे स्टडीज़ भी हुई हैं और ऐसा पाया गया है कि ये सारी चीज़ें हो रही हैं। तो जो भी नए इन्वेस्टर हो, अगर आप मार्केट को टाइम करने की कोशिश कर रहे हो, मार्केट को टाइम करने की कोशिश करो, लेकिन किस तरीके से करोगे कि रिटर्न कम तो नहीं होंगे, रिटर्न ज़्यादा मिल सकते हैं अगर सही हो गया सब कुछ। तो कैसे होता क्या है कि बाई सेल दोनों चीज़ आप जब करते हो तो अच्छे रिटर्न्स मिले ना मिले, खराब भी रिटर्न्स हो जाते हैं। ये क्लियर है कि मान लो आपकी अगर एसआईपी चल रही है, मान लो दस हज़ार रुपये की एसआईपी चल रही है, जब मार्केट ऊपर आया आपने एसआईपी भी बंद कर दी, पैसे भी पूरे निकाल लिए, या फिर लमसम ही किया हुआ है तो पैसे पूरे निकाल लिए, और जब नीचे आया तो पूरे पैसे डाले। टाइमिंग, टाइमिंग ऐसे ही किया जाता है और यही टाइमिंग लोग गलत कर लेते हैं। लेकिन अगर ऐसा आप करो कि जो आपकी एसआईपी चल रही है, ठीक है, एसआईपी अगर दस हज़ार की चल रही है तो दस हज़ार की चल ही रही है, चाहे मार्केट एकदम गिर जाए पचास परसेंट या मार्केट दोगुना हो जाए एक साल में, लेकिन एसआईपी को हम नहीं छू रहे हैं, ठीक है।
बाई सेल जो करते हैं वो हम सेल नहीं करेंगे, हम सिर्फ बाई करेंगे। अगर आप सिर्फ बाई करते हो, मान लो जो नॉर्मल एसआईपी चल रही थी उस पे जो म्यूचुअल फंड का रिटर्न बनेगा वो उतना रिटर्न तो बनेगा क्या? अगर एसआईपी चल रही है और उसको हम डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं तो नॉर्मल जो रिटर्न बनना था म्यूचुअल फंड पे उतना रिटर्न तो बनेगा, अगर हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे तो मिनिमम उतना तो बन ही जाएगा। लेकिन अगर इसी के साथ मार्केट जब गिरती है, जब हमें ऐसा लगता है कि मार्केट गिर चुकी है, क्रैश आ गया है या फिर मार्केट अंडर वैल्यू हो चुकी है, हम हमारे पास जो एक्स्ट्रा पैसा कहीं से आता है, कोई घर का सामान बेचा, मैं गाड़ी वाड़ी सेल की, बाइक सेल की, या कहीं ज़मीन बेचा है, या जॉब करते हो वहाँ पे बोनस मिला है, या फिर बिजनेस करते हो तो किसी साल ज़्यादा प्रॉफिट हो गया है, तो ये जो एक्स्ट्रा पैसा आता है इस पैसे को अगर हम वैसे जगह पे इन्वेस्ट करें जब हमें लगे कि मार्केट अभी खराब चल रहा है, मार्केट नीचे है, मार्केट अंडर वैल्यू है, ठीक है, एक्स्ट्रा जो पैसा हमारे पास है उसको वहां पे हम डाल दें, लेकिन जो नॉर्मल एसआईपी चल रही है उससे साथ हम छेड़छाड़ ना करें। तो ऐसे में क्या होगा कि नॉर्मल एसआईपी जो पे जो रिटर्न बनेगा वो तो बनेगा ही, कम से कम उतना रिटर्न तो बनेगा, और अगर हम एक्स्ट्रा डाल रहे हैं तो इस पे भी रिटर्न जनरेट होगा, जो जनरेट होगा वो जनरेट होगा, और अगर सही टाइमिंग हमारी हो गई तो और अच्छे रिटर्न भी जनरेट होंगे। कम से कम यहाँ पे ये तो नहीं रहेगा कि रिटर्न खराब हो जाएंगे। क्लियर है? जब हम बाई सेल दोनों करते हैं तो सेल वाला के कारण हमारा रिटर्न खराब हो जाता है, क्योंकि गोल हमारा शॉर्ट टर्म का है नहीं, और शॉर्ट टर्म में अगर हम बार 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 एग्जिट लेते रहते हैं तो एक तो टैक्स के लिए हम लायबल बनते हैं, ऊपर से हम समझ नहीं पाते कि कब बाई करना है कब सेल करना है, और गलती होती है, रिटर्न्स खराब होते हैं। लेकिन अगर हम सेल कर ही नहीं रहे हैं, सिर्फ अपॉर्चुनिटी देख देख कर बाइंग ही कर रहे हैं, तो ऐसे में अगर हमारा 10 साल 15 साल का गोल है तो नॉर्मल सी बात है इतने टाइम में मार्केट ऊपर जाएगा और वैसे में हमें अच्छे रिटर्न्स बनेंगे। तो जितने भी न्यू इन्वेस्टर हो, काफ़ी ये जो बाइंग सेलिंग वाला जो टर्म है ना, जैसे मैंने अभी वीडियो बताया कि प्रॉफिट बुकिंग करते हैं कुछ लोग, करें ठीक है, अच्छा लगता है आपको करें, लेकिन सब लोग इसको सही तरीके से नहीं कर पाते हैं। तो जितने भी न्यू इन्वेस्टर हो, आपको मतलब लालच आएगा एक तरीके से, थोड़ा ग्रीड होगा कि हाँ मार्केट ऊपर आ गया, अब थोड़ा पैसा निकाल लेते हैं, फिर नीचे जाएगा तो एंट्री करेंगे। और यही जो लालच ग्रीड होता है ये गलती करवा देता है और इससे रिटर्न्स खराब हो जाते हैं। तो अगर आप समझ रहे हो कि हाँ मैं ये सब कुछ कर सकता हूँ, देन आप करो, लेकिन अगर कोई आप उसको एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं है तो आप उसको अवॉइड करने की कोशिश करें। ये बार-बार सेल करने का, म्यूचुअल फंड से एग्जिट होने का अवॉइड करें बिना किसी रीजन का। एसआईपी को नॉर्मल कंटिन्यू करते रहें एंड लमसम अपॉर्चुनिटी देख के करते रहें। बस जितने भी नए लोग हो, कितना भी आपको लालच आए, कोई दूसरा आपको बताओ क्या कर रहे हो यार, ऊपर आया है बेचो फिर नीचे जाएगा खरीदना, मिलेंगे बहुत लोग ऐसा समझाने वाले मिलेंगे, लेकिन इन्हीं सब नॉइज से अगर आप बच जाओगे तो आप वेल्थ क्रिएट कर लोगे।